हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM Study With Sangeeta में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे july current affairs 2022 से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को। आज हम बात करेंगे साप्ताहिक करंट अफेयर में 8 से 14 जुलाई 2022 के बीच में बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों की। आज मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट डिटेल भी कवर कराऊंगा। ये वीडियो आपके लिए आने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जहां पर करंट अफेयर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। इससे पहले हमने साप्ताहिक करंट अफेयर में जुलाई का पहला वीक भी यहां पर कवर किया है। यदि आपने वो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। वीडियो यदि आपको ये अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साप्ताहिक करंट अफेयर जुलाई मंथ से। किसने मिसेज यूनिवर्स डिवाइन का खिताब जीता है? तो देखिए इनका नाम है पल्लवी सिंह। भारत की पल्लवी सिंह ने दक्षिण कोरिया के यूओसो शहर में आयोजित फाइनल में मिसेज यूनिवर्स डिवाइन का खिताब जीता है। याद रखिएगा, पल्लवी सिंह कानपुर, भारत की रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस शहर ने सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया है महाराष्ट्र के नागपुर नगर ने। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण और महाराष्ट्र मेट्रो ने नागपुर में 3.14 किलोमीटर की लंबाई के साथ सबसे लंबे डबल डेकर वायडक्ट के निर्माण का विश्व रिकॉर्ड हासिल किया है। कौन देश कौन देश में तेरह एक्सप्रेसवे बनाने वाला पहला राज्य बना है? तो सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। राज्य में जल्द ही दुनिया भर के कई अन्य देशों से बेहतर राजमार्ग संपर्क होगा। राज्य में अब तेरह एक्सप्रेस वे हैं, जो ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। कुल 3200 किलोमीटर के तेरह एक्सप्रेस वे में से छः उपयोग में हैं, जबकि अन्य सात निर्माणाधीन हैं। 16 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आधारित आधिकारिक तौर पर दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबे बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का उद्घाटन करेंगे, जो, जो बुंदेलखंड और दिल्ली को जोड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, कौन आईएमएफ की पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली महिला बनी है? तो ये बन गई हैं गीता गोपीनाथ। भारत में जन्मी गीता गोपीनाथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पूर्व मुख्य अर्थशास्त्री की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली महिला और दूसरी भारतीय बनी है। सम्मान प्राप्त करने वाले पहले भारतीय थे रघुराम राजन थे, जो 2003 से लेकर 2006 के बीच आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री और अनुसंधान निदेशक थे।
किसने भारत का पहला मोबाइल टेलीमेटिक्स आधारित ऑटो बीमा पेश किया है? तो इसको किया है एडल एडलवाइस ने। किसने? एडलवाइस ने। बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण इरडाई सैंडबॉक्स कार्यक्रम के अनुसार एडलवाइस जनरल इंश्योरेंस ने एक व्यापक मोटर बीमा उत्पाद स्विच पेश किया है। मोटर बीमा पॉलिसी स्विच पूरी तरह से डिजिटल और टेलीमेटिक्स आधारित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पेपर बैग दिवस 2022 का थीम क्या है? तो देखिए इसका थीम है, यदि आप शानदार हैं तो प्लास्टिक को प्लास्टिक को काटने के लिए कुछ नाटकीय करें, पेपर बैग का उपयोग करें। प्लास्टिक बैग के बजाय पेपर बैग के उपयोग के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 12 जुलाई को विश्व पेपर बैग दिवस के रूप में मनाया जाता है। कौन देश का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा बनेगा? सही आंसर है लेह हवाई अड्डा। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण द्वारा लेह हवाई अड्डे को कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डे के रूप में बनाया जा रहा है, जो भारत का पहला सोलर पीवी प्लांट के साथ हाइब्रिडेशन में जियोथर्मल सिस्टम, नए एयरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग में हीटिंग और कूलिंग उद्देश्यों के लिए प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने जून 2022 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो इसको जीता है जॉनी बेयरस्टो ने, ठीक है, इंग्लैंड के ये प्लेयर हैं। और साथ ही साथ दक्षिण अफ्रीका की पावर हिटिंग बैटर जिनका नाम है मैरीज़ान कैप को women's player of the month से सम्मानित किया गया है। किसे उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया? तो आर के गुप्ता को नया उप चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। कार्मिक मंत्रालय कार्मिक मंत्रालय द्वारा जारी एक आदेश आदेश में कहा गया कि वरिष्ठ अधिकारी आर के गुप्ता को उप चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। उन्हें टी उन्होंने टी श्रीकांत का स्थान लिया है। किसने भारत के पहले किसने भारत के पहले पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है? सही आंसर है पुरुषोत्तम रूपाला। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने प्रथम भारत भारत पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है। उन्होंने बेहतर पशु स्वास्थ्य सुनिश्चित करने के लिए आयुर्वेद के अधिक से अधिक उपयोग का आह्वान किया है। कौन 2023 में भारत के सबसे बड़े शॉपिंग फेस्टिवल की मेजबानी करेगा? सही आंसर है दिल्ली। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने घोषणा की है कि दिल्ली अगले साल 28 जनवरी से लेकर 26 फरवरी तक अपने पहले सरकार समर्थित शॉपिंग फेस्टिवल की मेजबानी करेगा।
किसे RailTel corporation of India limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के पद के लिए चयन किया गया है? तो देखिए इनका नाम है दोस्तों संजय कुमार। संजय कुमार को RailTel corporation of India limited का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के पद के लिए चयनित किया गया है। किसने साइबर वोल्टेज बीमा योजना को शुरू किया है? सही आंसर है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने साइबर वोल्टेज बीमा योजना शुरू की है, जो व्यक्तियों के लिए एक व्यापक साइबर बीमा कवर है, जो साइबर जोखिमों और हमलों से होने वाले वित्तीय नुकसान से सुरक्षा प्रदान करती है। आईएसएसएफ विश्व कप दक्षिण कोरिया में भारत के अर्जुन बबूता ने कौन सा पदक जीता है? तो देखिए अर्जुन बबूता, इन्होंने दक्षिण कोरिया में हो रहे आईएसएसएफ विश्व कप में स्वर्ण पदक जीता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में जापान के पूर्व प्रधानमंत्री का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो देखिए शिंजो अबे, ठीक है, याद रखिएगा शिंजो अबे, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे, जिन्हें पश्चिमी जापान के नारा शहर में, कहां पर? नारा शहर में एक चुनाव अभियान के दौरान गोली मार दी गई और इनका निधन हो गया। विश्व जनसंख्या दिवस 2022 का थीम क्या है? इंपॉर्टेंट है ये दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस 2022 का थीम है एट बिलियन की दुनिया, सबके लिए एक लचीला भविष्य की ओर अवसरों का दोहन और सभी के लिए अधिकार और विकल्प सुनिश्चित करना। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको हर साल 11 जुलाई को मनाया जाता है। किसने अब किसने सातवां विंबलडन पुरुष खिताब और 21वां ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है? सही आंसर है सर्बिया के ये प्लेयर हैं, इनका नाम है नोवाक जोकोविच। सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने निक किर्गियोस पर चार सेट की जीत के साथ सातवां विंबलडन ओपन पुरुष खिताब और 21वां ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है। युवा जन श्रमिक रायथू कांग्रेस ने किसे जीवन भर के लिए अध्यक्ष चुना है? सही आंसर है वाई एस जगन मोहन रेड्डी को। युवा श्रमिक रायथू कांग्रेस ने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी को जीवन भर के लिए अध्यक्ष चुना है। पार्टी के संविधान में बदलाव के बाद वाई एस आर सी की दो दिवसीय पूर्ण बैठक के बाद ये निर्णय लिया गया। कौन यूरेका फोर्ब्स के प्रमुख बने हैं? सही आंसर है प्रतीक पोटा। प्रतीक पोटा को पीई फर्म एडवेंट इंटरनेशनल ने अपनी पोर्टफोलियो कंपनियों में से एक यूरेका फोर्ब्स को चलाने के लिए नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है, किसने ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स रेस 2022 को जीता है? फॉर्मूला वन रेस की हम बात कर रहे हैं, तो इस रेस को जीता है चार्ल्स लेक्लर ने। फेरारी के ड्राइवर हैं चार्ल्स लेक्लर, उन्होंने विश्व चैंपियन मैक्स वेस्टप्पन को हराकर ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स रेस को जीता है।
किसे डीसीजीए से एयर ऑपरेटर सर्टिफिकेट मिला है? आंसर है इसका आकाशा एयर को। अरबपति निवेशक राकेश झुंझुनवाला के स्वामित्व वाली आकाशा एयर को टेक ऑफ के लिए मंजूरी दे दी गई है। नो फ्रिल नो फ्रिल्स एयरलाइन ने गुरुवार को नागरिक उड्डयन महानिदेशालय यानी कि डी सी DGCA से अपना एयर ऑपरेटर सर्टिफिकेट प्राप्त किया है। हाल ही में ब्रजे ब्रजेंद्र के सिंघल का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया, वे कौन थे? तो देखिए ये भारतीय इंटरनेट के जनक के रूप में जाने जाते थे। विदेश संचार निगम लिमिटेड के पूर्व अध्यक्ष ब्रजेंद्र के सिंघल का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया, वे बयासी वर्ष के थे। सिंघल, जिन्हें भारतीय इंटरनेट के जनक के रूप में स्वीकार किया गया था। कौन गोवा शिपयार्ड के नए प्रमुख होंगे? सही आंसर है ब्रजेश कुमार उपाध्याय। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने रक्षा मंत्रालय के तहत एक सार्वजनिक उपक्रम गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में ब्रजेश कुमार उपाध्याय की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जोस एडुआर्डो डोस सेंटोस का निधन हो गया? तो देखिए ये अंगोला देश के अंगोला देश के पूर्व राष्ट्रपति थे, ठीक है। अंगोला की याद रखिएगा राजधानी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब अंगोला की राजधानी है लुआंडा और मुद्रा है क्वाजा। किसने national high speed rail corporation limited के एमडी के रूप में कार्यभार संभाला है? सही आंसर है Rajendra Prasad. National high speed rail corporation limited, इसकी स्थापना हुई 12 फरवरी 2016 को और मुख्यालय की बात करें तो मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। किस राज्य में छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल उनके राज्य में 27 सितंबर से 10 अक्टूबर तक पहली बार आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में। किस राज्य में खारची उत्सव शुरू हुआ है? तो देखिए त्रिपुरा में शुरू हुआ है खारची उत्सव। क्या है ये, इसके बारे में जान लेते हैं। एक सप्ताह तक चलने वाले पारंपरिक खारची उत्सव चौदह देवी देवताओं की पूजा करते हुए त्रिपुरा के पूर्वी बाहरी इलाके में गायरपुर में हजारों भक्तों के जुट हजारों भक्तों के जुटने के साथ शुरू हुआ। खारची पूजा मुख्य रूप से एक आदिवासी त्योहार है। किसने बांद्रा टर्मिनस को खार रोड से जोड़ने वाला नया स्काई वॉक खोला है? आंसर है पश्चिमी रेलवे ने। पश्चिमी रेलवे ने हाल ही में यात्रियों को एक आरामदायक अनुभव प्रदान करते हुए अपने सबसे लंबे स्काई वॉक को खोला है। बांद्रा टर्मिनस को खार स्टेशन से जोड़ने वाला 314 मीटर लंबा और 4.4 मीटर चौड़ा स्काई वॉक यात्रियों को खार स्टेशन पर उतारकर और दक्षिण एएफओबी से लेकर सीधे बांद्रा तक पहुंचाने में सक्षम है। किताब getting the bread the Gen Z way to success के लेखक कौन है? तो इस बुक को लिखा है प्रार्थना बत्रा ने। किसने? प्रार्थना बत्रा ने।
किस पहाड़ी को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया जाएगा? सही आंसर है मानगढ़ की पहाड़ी को। देखिए, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के अध्यक्ष श्री तरुण विजय के नेतृत्व में राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण की एक टीम ने आज़ादी का अमृत महोत्सव के वर्ष में राजस्थान में, कहाँ पर? राजस्थान में मानगढ़ पहाड़ी को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित करने पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है। कौन एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ बने हैं? तो देखिए, इनका नाम है पारितोष त्रिपाठी। ठीक है, पारितोष पारितोष त्रिपाठी। इन्होंने पीसी कांडपाल का स्थान लिया है। किस सरकार ने जामनगर और कोल्हापुर के महाराजाओं को अन्य लोगों को सम्मानित किया है? सही आंसर है पोलिश सरकार ने, यानी कि पोलैंड देश की बात कर रहे हैं। पोलिश सरकार ने जामनगर और कोल्हापुर के महाराजाओं और अन्य लोगों को सम्मानित किया है जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान पोलैंड पर सोवियत संघ के आक्रमण से भागकर पोलिश शरणार्थियों को शरण दी थी। किसे भारतीय विश्वविद्यालय के संघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर है सुरंजन दास को। किसे 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप के लिए नामित किया गया है? तो देखिए, भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के पद के लिए नामित किए गए हैं आर दिनेश। हाल ही में पी गोपीनाथन नायर का 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया, वे कौन थे? तो ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे। इंपॉर्टेंट नाम है ये। स्वतंत्रता सेनानी पी गोपीनाथन नायर को 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया इनका। उन्हें अपने जीवन में गांधीवादी विचारधारा पालन करने के लिए जाना जाता था और उन्हें पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भी ये शामिल थे। ठीक है, क्या नाम था इनका? गोपीनाथ नायर। विश्व किस्वहिली किस्वहिली भाषा दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है 7 जुलाई को। किस्वहिली अफ्रीका में सबसे व्यापक रूप से बोले जाने वाली भाषाओं में से है और उप सहारा अफ्रीका में सबसे व्यापक रूप से बोले जाने वाली भाषाओं में से एक है। किस्वहिली भी एकमात्र अफ्रीकी भाषा है जो अफ्रीकी संघ की आधिकारिक भाषा है। हाल ही में मोहम्मद सानुसी बरकिंडो का निधन हो गया, वे कौन थे? तो ये पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन के महासचिव थे। ठीक है, किसके द्वारा हरियाली महोत्सव आयोजित किया गया है? तो पर्यावरण पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा हरियाली महोत्सव का आयोजन किया गया है। किसने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चेंज डिटेक्शन सॉफ्टवेयर विकसित किया है? तो रक्षा संपदा महानिदेशालय के द्वारा इसको विकसित किया गया है। यह सैटेलाइट इमेजरी का उपयोग करके रक्षा भूमि पर अनाधिकृत निर्माण और अतिक्रमण का स्वचालित रूप से पता लगा सकता है।
भारत की बेरोजगारी दर बढ़कर कितने प्रतिशत हो गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है 7.80 percent. Centre for monitoring Indian economy ने एक रिपोर्ट जारी की जिसके आंकड़ों के मुताबिक देश की बेरोजगारी दर अप्रैल में बढ़कर 7.83 हो गई और जो मार्च में 7.60 थी, जिसमें हरियाणा और राजस्थान बेरोजगारी दर की सूची में शीर्ष स्थान पर हैं। कौन स्वास्थ्य दावों को निपटाने के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के रूप में एक राष्ट्रीय स्वास्थ्य दावा दावा एक्सचेंज विकसित करेगा? तो ये करेगा भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण तथा राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण मिलकर। फोर्ब्स की अमेरिका की सबसे अमीर स्वनिर्मित महिलाओं की सूची में किस भारतीय अमेरिकी अरबपति को रखा गया है? तो देखिए इनका नाम है जयश्री उलाल। ठीक है, भारतीय अमेरिकी जयश्री उलाल एक अमेरिकी computer networking company Arista Networks की सीईओ और स्नोफ्लेक के निदेशक मंडल की सदस्य हैं। इन्हें आठवीं वार्षिक फोर्ब्स की अमेरिका की सबसे अमीर स्वनिर्मित महिलाओं के शीर्ष के पास स्थान दिया गया था, जिसकी कुल संपत्ति मई मई 2022 में 1.7 बिलियन थी। किसने गीजोन शतरंज मास्टर खिताब जीता है? तो देखिए भारत के ग्रैंड मास्टर हैं ये, शतरंज के प्लेयर हैं, इनका नाम है डी गुकेश। भारत के डी गुकेश ने 9 राउंड में से 8 अंकों के साथ गीजोन शतरंज मास्टर्स को जीता है। पीएनबी ने पीएनबी रक्षा प्लस योजना के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? राइट आंसर है भारतीय वायुसेना के साथ। समझौता ज्ञापन व्यक्तिगत बीमा कवर सहित आईएएफ इंडियन एयरफोर्स कर्मियों के लिए विशेष रूप से डिजाइन किए गए उत्पादों के साथ साथ लाभों का एक पैकेज प्रदान पर केंद्रित है। भारत की पहली स्वायत्त नेविगेशन सुविधा तिहान किस आईआईटी में शुरू की गई है? तो ये की गई है आईआईटी हैदराबाद में। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा 130 करोड़ के बजट में विकसित तिहान एक बहुविषयक पहल है जो भारत को भविष्य और अगली पीढ़ी की स्मार्ट मोबिलिटी तकनीक में एक वैश्विक खिलाड़ी बनाएगी। भारत इंटरपोल के बाल यौन शोषण डेटा डेटाबेस में शामिल होने वाला कौन सा देश बन गया है? तो ये बना है 68वां देश, ठीक है, अड़सठवां। किस बैंक ने डिजिटल भुगतान संग्रह के लिए केरल वन और वन्य जीव विभाग के साथ समझौता किया है? सही आंसर है साउथ इंडियन बैंक ने। राज्य भर में इको टूरिज्म सेंटरों, बंसरी दुकानों, मोबाइल बंसरी इकाइयों और इको दुकानों पर भुगतान के डिजिटल संग्रह को सक्षम बनाया जा सकेगा इसके द्वारा।
किसे दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन में फोर्स कमांडर नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर है भारत के लेफ्टिनेंट जनरल मोहन सुब्रमण्यम को। वे भारत के लेफ्टिनेंट जनरल शैलेश तिनीकर का स्थान लेंगे। किसे आमूर्त सांस्कृतिक किसे आमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए यूनेस्को कन्वेंशन के 2022-26 चक्र में भाग लेने के लिए चुना गया है? तो ये चुने गए हैं अपना देश भारत, ठीक है, अपने देश भारत को चुना गया है। चौरानवे वर्षीय भगवानी देवी ने फिनलैंड में 100 मीटर स्प्रिंट में कौन सा पदक जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चर्चा में रही ये इस हफ्ते। तो इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक, ठीक है, कौन सा पदक? स्वर्ण पदक। आज का टॉपिक यहीं एंड होता है, जल्द मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।